अब तामसी आदमी का, रजोगुन का नीचा इस्साई तामस है, थोड़ा बेद पड़ेगा, तामसी भोजन के बारे में बगवान कहते हैं, यात यामम, जो जिसके उपर याम, याम कहते हैं, पुराने जो टाइम फेक्टर्स थे, उनमें ये आठ याम होती थी, आठ याम, चौंसट गड़ी, याम को प्रहर भी कहा है, अश्ट प्रहर चौंसट गड़ी, आठ प्रहर में चौंसट गड़ी हुआ करती थी, पुरानी भाष्या में, तो एक प्रहर तीन घंटे का होता है, ऐस चौईस घंटे काउंट हुए हैं दिन और रात के, तो याम, या कहा यात याम, जिसके उपर तीन घंटे से पहले बनाया हुआ भोजन है, तीन घंटे बाद खाया जा रहा है, वो तमोगुन है, तमोगुनी बुद्धी देगा, त तीन घंटे पहले बनाया हुआ भोजन, एक यहां पर विशेश छूट दिये बड़े महापुरसों ने, कि जो बगवान को अरपन किया हुआ, बगवान को जो भोजन को अरपन कर दिया है, वो प्रशाद रूप में जो भोजन है, वो चाहे बारे गंटे का भी ठंडा हो, त जो भी वो आपको शुद्ध बुद्ध देगा, बगवान को जो भोजन अरपनी नहीं हुआ, और तीन घंटे, चार घंटे, छे गंटे पुराना है, वो तमुगोनी भोजन कहला है, यात यामम, जिसके उपर एक याम, एक प्रहर गुजर गया, मालो सुबह तयार किया, भो भोजन होना चाहिए, इसलिए तो लोग गरम गरम भोजन खाते हैं, गरम भोजन, ताया भोजन, गरम भोजन, जो अभी अभी बनाया है, उसका महत अधिक है, और जो बासी पड़ा है, यात यामम है, वो भोजन जो है, तमोगोनी रजोगोनी बुद्धी देगा, यात याम जिसमें टेष्ट नहीं है, टेष्ट लेस है, स्वादिष्ट नहीं है, वो भोजन भी आपको तमोगोणी बुद्धी देगा, उदर सतोगोणी भोजन में गया है रस्युक्ता, रसह, रश्या, रश्या नि रस्युक्त, जो रस्युक्ते हैं, जूसी, जूस, जिसके अंदर भरा है, रस यानि स्वाद, रस क्या है स्वाद, टेष्टी, इदर कहा है जो टेष्ट नहीं है, जिस भोजन में टेष्ट नहीं है, स्वाद नहीं है, उत्तमोगोणी है, यातियामं गत्रसम, पूती, परियुशितम, छेयत, पूती यानि बासी भोजन, बासा हो गया है, बास माने लग गई है, परियुशितम, दुर्गंद फैल गई है, उचिश्टम चाप इमेद, उचिश्ट यानि जूटा, आपने भोजन किया, और जो बच गया उसको बांद के पैकर के रख दिया, फिर दुबारा 2-4-6 गंटे में उसी गोठा के खाया, ये है उचिश्टम, या किसी ने जूटा छोड़ दिया, उसको आपने पैक करके रख दिया, या उसको खाया, ये भी आपको तमुगुणी बुद्धी देगा, जूटा भोजन, उचिश्टम, खुद का भी जूटा क्यों नहीं हो, जैसे आपने एक गिलास से पानी पी लिया, और रख दिया, जूटा हो गया पानी, अब इसी पानी को आप 2-4 गंटे बाद फिर आके पिएंगे, ये पानी आपको शुद्धी नहीं देगा, ये जूटा भोजन है, ऐसे ये आपने भोजन किया थाली में, डाल करके, और आदा तो खा लिया, आदा बच गया, अब इसको पैक करके आपने रख दिया, फिर आके इसी को खा लिया, ये तमुगोनी बुद्धी देगा, या किसे ने दूसरे ने जूटा छोड़ दिया, चाहे हो आपका भाई हो, बाप हो, कोई भी हो, पती ही क्यों ना हो, और उस जूटे बोजन को आप खा रहे हैं, वो भी आपको तमुगोनी बुद्धी देगा, उच्छिष्टम, एक ही छूट दिये यहाँ पर मापूर्शों ने, संतों ने, कि गुरुजी का जूटा खा लेना, कि गुरुजी इतने उचे इस तरफ हैं, कि उनकी जूट खाने से आपको बुद्धी शुद्धा आएगी, बाकी नहीं, मना किया है, उच्छिष्टम, जूटा भोजन है, तमुगोनी भोजन, उच्छिष्टम अपी चामेद्यम, चामेद्य खेदे, जो छूने लायक नहीं, जो टचेबल नहीं है, उसको छूने अंटचेबल है, जो छूने का मन भी नहीं करता, सत्वगोनी पुरुष्ट जिस भोजन को चूते भी नहीं, ऐसे तो, तमुगोनी तो खाएंगे ही, चूके ही, उदो अंदर ही डालेंगे, जो छूने लायक नहीं, किन के लिए, सत्वगोनी पुरुष्टों को लिए, सत्वगोनी पुरुष्ट, मांस को चूते नहीं, आथ नहीं लगाते, अंडे को, आमलेट को, दारु को, शराब को, नहीं चूते, दूर रहते हैं, कि दूर उठावाएं, तू दूर कर, चामेद्यम, यह है, अंटचेबल, जिसको छूना भी नहीं चाहिए, ऐसा भोजन, तमोगोनी भोजन है, जो छूने का भी धर्म नहीं, खून, मांस, इसको नहीं, सत्वगोनी आदमी नहीं चूएगा, शराब को क्यों चूएगा सत्वगोनी आदमी जाकर के, कोई संत मात् चूएगा, यातियामं गतरसम पूति परियुसितम चैत, उच्छिष्टम अपीचामेद्यम, भोजनं तामस प्रियम, यह तामसी ब्रक्ति को ऐसे भोजन पसंद है, प्री है, पसंद है नहीं है, प्री है, तामसी आदमी को, जो अंदकार में जीता है, तो इसमें यात्यामम तीन गंटी से पहले बनाया हुआ गत्रसम जो टेश्टीनी टेश्ट लेस पूती जो बासी हो गया है शड़ गया है परियुशितम पूती यानी बासी हो गया है परियुशितम यानी शड़ गया है दुरगंद मार रहा है बंदर भी सूंग लेता है और खुश्वू नहीं है फैख देता है लिए तो वो मनुष्य है से समाज में जो दुरगंद युक्त भोजन करते हैं लेकर नों को वो दुरगंद भी सुगंद लगती है शराब में कितनी भी दुरगंद हो या सिग्रेट में या हैरोईन में या मांस में सड़े हुए मांस में वो दुरगंद भी वो सुगंद ही मांते हैं कोई शराबी से पूछो ओछ शराब की खुश्वू अभी तो इत्र चले हुए सेंट इस्प्रे वो शराब के नशेवा शराब की इसमेल है उनके अंदर वो ही चलते हैं जादा सारे संसार में वो ही सबसे ज़्यादा इस्प्रे विकता है इत्तर सेंट जिसमें शराब जैसी बास आ रही हो तो समाज नीचे से उपर तक तमोगुण में जियेगा तो इसके हालत खराब हो जाएगी यातियामम गत्रसम पूति परियुसितम चयत उच्छिष्टम अपी चामेध्यम भोजनम तामस्प्रियम तो ये तमोगुणी अंधकार में जो जीने वाले ब्यक्ति हैं जिनका सुवाव अंदा है बिचार धारा अंदी है जिनकी बुद्धी अंदी है वो लोग ऐसा ही भोजन करते हैं अंदा ही भोजन करते हैं तो उनका विकास कैसे होगा अंदे अंदा ठेलिया दोनोई कूप पढ़न्द ये तो दोनोई कूए में पढ़ने वाले जाके गुरुजी अंदडे चेला खरा निरंद जिनके गुरुजी मारखदर्शक या सलाकार या मित्रमंडल अंदे हैं वो जो सला देंगे वो तो अंदा बनाने की सला देंगे आपको अंदा ही बना रालेंगे जाके गुरुजी अंदडे चेलो खरो निरंद अंदे अंदा ठेलिया दोनों कूप पढ़ंद तो यह कोई में पढ़ेंगे अंद कूप में जा काले नाग मढ़ रहे रहे पनकार मार रहे हैं तमोगुणी भगवान सरी कृष्टन ने गीता में कहा है तमोगुणी नरक में ढखेल दिये जाते हैं ढखेल ना ने ढखका मार देना उन्हों यह नहीं हो यह बिमान आता है लेने के लिए कि चले साथ आप आपने बहुत चमतकारिक काम किये हैं नरक में जाने के काम किये हैं आईए आपको बिमान लेके आए नरक से हम लोग, नहीं, बगवान सरी कृष्ण कहते हैं कि तमुग उनी पूरसों को नरक में ढखका मार दिया जाता है, नरक की और ढखेल दिया जाता है। वह जनम जनम दर जनम वा अंदकार में नरक में जीते हैं, जनम लेते हैं बड़ मरते हैं। ऐसे असुर दुष्ट राक्षस कहलाते हैं, जो अंदकार में जीते हैं, अंदकार में काम करते हैं, संसार में बिस पैदा करते हैं। यह अंदतम लोग हैं, चाहिए वो टेरर हो, यह चोर हो, ढाकू हो, अत्यारे हो, समास, दूशित समास के ही लक्षन हो जाते हैं पैदा, तो इनके भूजिन बिगड़ जाते हैं। आरस्त्वपी सरवष्यत्र विदो भवती प्रियाह, यज्यस्तपस्तता दानं ते सांबेदं इमं स्रुनू। आयूह सत्व बलारुग्य सुख प्रीती विवर्दना, रश्याह इस्निक्धा, इस्थिराहिर्द्या, आहारा साथ्विक्प्रियाह इस्त्वुनी। मनुष्य के भोजन बतलाए भगवान ने कट्वाम लवना त्योष्ण तीक्ष्ण रोक्ष विदाईना आहारा राजसेश्टा दुख शोका मैं प्रदा ये रजोगुणी पुरुष्ण के दुख देने वाले चिंता पैदा करने वाले रजोगुणी आहार हैं बीमारी पैदा करने वाले यातियामम गतरसं पूति परियुसितं चयत उच्छिष्टम अपीचामेद्यम भोजनम तामस्प्रियम ये तमोगुणी पुरुष्ण के भोजन बतलाए सड़े बासी गंदे जूटे छोने लाइक भी नहीं ऐसे भोजन तमोगुणी पुरुष्ण को ज़्यादा पसंद आते हैं तो तमोगुणी पुरुष हो या रजोगुणी हो या सतोगुणी हो सतोगुणी पुरुष परमेश्वर की और यात्रा कर सकता है ये जागरीत प्रानी है इसके लिए दरवाजे खुल चुके हैं अभी आगे बड़े या ने बड़े सतोगुणी पुरुष सुद्शद्शत्व में इस्तिर हो सकता है परमात्मा की गोदी में चर्णों में जा सकता है रजोगुणी सतोगुण इस तर पर आ सकता है तमोगुणी भी रजोगुणी इस तर को भी क्रोस करके सतोगुण में आ सकता है और सतोगुणी के लिए दरवाजे खुले परमात्मा के सर्फ यूटर्न लेने की जरुत है आप चाहे हज़ारों मिल दूर चलेगे ले गलत दिशा में चलेगे अभी यूटर्न लेलो शास्त्र कहते हैं संत कहते हैं स्वयम भगवान के वाक्य हैं इनको माल लो तो आप सुखी हो जाओगे आप तंदरुस्त हो जाओगे आप आनंद के धनी बनोगे सुख के स्रोत जर्ने आपके इरदे से फूट निकलेंगे सुखी सुख बरसेगा पगवान कहते हैं कि अरजुन जैसे भोजन तीन प्रकार का होता है ऐसे यग, दान और तप ये भी तीन तीन फैकल्टीज में बाटा है ये भी रजगुनी, सतगुनी, तमगुनी होती है आहारस्तवपी सरवश्य, त्रिविदो भवती प्रियह यग्यस्तपस्तथादानम, तेसाम बेदम इमम सुनू, हे अरजुनी से भी तु सुन इनमें भी बेद है यग्यों में, यग्य भी तीन प्रकार के बतलाएंगी भगवान दान भी तीन प्रकार का होता है और तप भी तप क्या है, यग्य क्या है और दान क्या है ये जान लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए यग्य, अंग्रेजी में इसका शब्द मिलता है सेक्रीफाई, सेक्रिफिकेशन जो हम कोई चीज बलिदान करते हैं भगवान की श्री चरन कमलों में नियोच्छावर करते हैं उसको यग्य कहा है बली देते हैं नारियल बली देते हैं आउतियां देते हैं आवण करते हैं उसके साथ में सुन्दर भगवान का ब्यंजन बना के उनको भोग लगाते हैं और आने वाले आगंतुकों को खिलाते पिलाते हैं रिष्टेदार बंदू बांदों को वस्तर देते हैं दान करते हैं दान की महिमा है यग्य की महिमा है तब की महिमा है यग्यस तपस तता दानम तेसाम भेदम इनमें भेद हैं यग्य तो बहुत लोग करते हैं लिन कोई तमोगुणी यग्य करता है कोई रजोगुणी यग्य करता है कोई सतोगुणी यग्य करता है सभी करते हैं संसार में ये तब भी करते हैं लोग तब करते हैं तभी तो बिल्लिंगे मनती हैं बड़ी बड़ी तब यानी मेनत कड़ी मेनत लिए कोई रजोगुणी तब करता है चले दिल्ली की और पद को प्रात्त करने ये रजगुनी तब है, बड़ा परिश्रम है जीत गए तो वावा नहीं हार गए तो तोते उड़ जाते हैं मूँ के या पार्टिन ने रिजेक्ट कर दिया तो भी तोते उड़ जाते हैं रो पड़ता है चेहरा तब है मेनत बड़ी है इसमें कहां से जागरन चुरू करना है, कहां से प्रारंब करनी है कहां से लोगों को जगाना है कि वहिया बोट मुझे ही देना सब घरबार छोड़ देना पड़ता है किदर बच्चे हैं, किदर पत्नी हैं, बड़ी कड़ी मेनत कर रहे हैं कहां गए पापा चार बजे उटके अरे बेटा हो, बोट वालों को समझाने गए हैं, कि बोट मुझे देना, बड़ी कड़ी मेहनत कर रहे हैं, यह भी तप है, यह रजोगुणी तप है तप करता है, रजोगुणी भी करता है भगवायन स्रीकृष्ण कहते हैं ये तीन गुणों में ये तप होते हैं और तप की फैकल्टी भी शरीर में तीन जगा है मन का तप है वाणी का तप है और शरीर का तप है तो आईए इसी संधर्व में हम आगे प्रवेश करते हैं और शर्ष्ण करते है वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदेवाया नारायनम नमस्कृत्याम नरमचेव नरूतमं देवीम सरस्वतीम व्यासं ततो जया मुदीरे नष्ट प्राये सुद्रेशु नित्यम भागवत सेवया भगवते उत्तम श्लोके भक्तिर भवती नष्ट की ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति यग्यस तपस तदादानम तेसाम बेदम इमम सुनू भगवायन स्री कृष्ण ने कहा है कि भोजन जिस प्रकार से तीन प्रकार का होता है उसी प्रकार से यग्य दान और तब भी तीन प्रकार की होते हैं आरस्त भोजनेने आहार, आहारस्त वपी सरवश्य, तरिविधो भावती प्रिया, यग्यस्त पस्त थादानं, ते साम भेदं, इमं स्रुनू हे अर्जुन, मुझे ये भी सुन, कि किस प्रकार से यग्य तीन प्रकार के होते हैं, और तब तीन प्रकार के होते हैं, और दान भी तीन प्रकार के होते हैं, सबसे पहले भगवान ने आहार की विश्य में बतलाया है